नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q GK पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए साइंस की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवा रहा था उसका पार्ट टू वीडियो लेकर आया हूँ। मैं आपको हर पार्ट में मोस्ट इंपॉर्टेंट साइंस के क्वेश्चन करवा रहा हूँ। फ्रेंड्स, मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड लिए हैं, अच्छे लेवल के क्वेश्चन लेके आया हूँ, वही क्वेश्चन लेके आया हूँ जो क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप एग्जाम से पहले ये सभी क्वेश्चन अच्छे से कर लेना, एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। और फ्रेंड्स, मैं आपको बिल्कुल डिफरेंट तरीके से पढ़ाने वाला हूँ, जितने भी क्वेश्चन करवाऊंगा उसके बाद सभी क्वेश्चन एक बार फिर से रिवीजन भी करवाने वाला हूँ, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चन अच्छे से समझ में आ जाए और याद भी हो जाए इस वीडियो में। उसके बाद फ्रेंड्स, मैंने आपकी नॉलेज चेक करने के लिए वीडियो के एंड में आपके लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट रखा है। तो फ्रेंड्स, ये टेस्ट आप जरूर अटैम्प्ट करना और मैं आपको इतनी शॉर्ट देता हूँ कि सभी के सभी क्वेश्चन आपको इसी वीडियो में याद होने वाले हैं। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन हमारा, in human body where is pituitary gland is located. तो सही आंसर है इसका ऑप्शन बी जो है ब्रेन। हमारी बॉडी में जो पिट्यूटरी ग्लैंड होता है ये ब्रेन में लोकेटेड होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि ब्रेन में कहाँ पे होता है, फ्रेंड ब्रेन का जो नीचे वाला पार्ट होता है यानी कि बेस ऑफ द ब्रेन, यहाँ पे लिख देता हूँ बेस ऑफ द ब्रेन, मतलब ब्रेन के नीचे वाले पार्ट में जो पिट्यूटरी ग्लैंड होता है वो लोकेटेड होता है। फ्रेंड्स, आपसे ना एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि हमारी बॉडी में वह कौन सा ग्लैंड है जिसे कि मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं। यहाँ पे लिख देता हूँ किसे मास्टर ग्लैंड बोलते हैं, तो आपका आंसर होगा पिट्यूटरी ग्लैंड को मास्टर ग्लैंड भी बोलते हैं। फ्रेंड्स, यहाँ पे वर्ड आया है ब्रेन, आपको भी पता होना चाहिए कि जो ब्रेन होता है इसका वेट कितना होता है। फ्रेंड्स, जो ब्रेन होता है ना इसका वेट होता है थर्टीन हंड्रेड ग्राम से लेके फोर्टीन हंड्रेड ग्राम, ठीक है। ज़्यादातर जो आपको ऑप्शन में फोर्टीन हंड्रेड ग्राम देंगे या थर्टीन हंड्रेड फिफ्टी ग्राम देंगे। तो फ्रेंड्स, ये सभी जो एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ सब एग्जाम में पूछे गए हैं। तो हमारा क्वेश्चन था in human body where is pituitary gland is located, right answer is brain. अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, how many bones present in human ear. Friends, जो हमारे कान होते हैं उसमें कितनी बोन्स पाए जाते हैं, तो सही आंसर है ऑप्शन बी जो है सिक्स बोन्स। हमारे जो कान होते हैं उसमें कुल मिला के छः बोन्स होते हैं या बोलो छः हड्डियां होती हैं। और फ्रेंड्स, आपसे ना एग्जाम में ये पूछा जाता है कि हमारी बॉडी का जो सबसे छोटी हड्डी होती है उसका नाम क्या है। तो फ्रेंड्स, का सही आंसर है जो स्टेप्स बोन्स होती है, यहाँ पे लिख देता हूँ स्टेप्स बोन जो है, स्टेप्स बोन जो है ये हमारी बॉडी का सबसे स्मॉलेस्ट बोन होता है, ठीक है। अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि जो स्मॉलेस्ट बोन है स्टेप्स बोन, ये हमारी बॉडी में कहाँ पाया जाता है, तो उसका आंसर भी यही है, हमारे ईयर में पाया जाता है, मतलब हमारे कानों में पाया जाता है सबसे स्मॉलेस्ट बोन स्टेप्स बोन, ठीक है। आपसे एग्जाम में ये पूछा जाएगा कि हमारी बॉडी का सबसे छोटा मसल कौन सा है, तो फ्रेंड्स उसका सही आंसर है स्टेपिडियस, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूँ फ्रेंड्स, मैंने आपके लिख दिया है जो स्टेपिडियस मसल है ये हमारी बॉडी का सबसे स्मॉलेस्ट मसल होता है और सबसे स्मॉलेस्ट बोन जो होता है वो स्टेप्स मसल बोन होता है। फ्रेंड्स, सबसे जरूरी बात क्या है कि ये जो, जो स्मॉलेस्ट बोन है और ये स्मॉलेस्ट मसल है दोनों हमारे कानों में पाया जाता है, मतलब ह्यूमन ईयर में स्टेप्स बोन और स्टेपिडियस मसल पाया जाता है और हमारे ईयर में कुल मिला के सिक्स बोन्स होते हैं। ये सभी क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, what is the normal blood pressure of human. Friend, जो ह्यूमन होते हैं उनका जो नॉर्मल ब्लड प्रेशर होता है वो कितना होता है, तो सही आंसर है ऑप्शन डी जो है 120 बाई एटी एम एम H G जो है ये नॉर्मल ब्लड प्रेशर है ह्यूमन का। फ्रेंड्स यहाँ पे वर्ड आया है एच जी। फ्रेंड्स इस एच जी का मतलब होता है मरकरी, ठीक है, यहाँ पे लिख देता हूँ, इस एच जी का मतलब होता है मरकरी, मरकरी का ही सिंबल होता है एच जी। और जो 120 twenty by eighty M M of H G जो है ये नॉर्मल ब्लड प्रेशर है ह्यूमन बॉडी का। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन है हमारा, name the largest gland in human body. हमारी बॉडी के अंदर सबसे बड़ा ग्लैंड होता है वो कौन सा होता है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन डी जो है लीवर। लीवर जो है ये हमारी बॉडी का सबसे बड़ा ग्लैंड होता है, ये आपको याद रखना है। और फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि सबसे छोटा ग्लैंड कौन सा है हमारी बॉडी का, तो फ्रेंड्स वो होता है पिट्यूटरी ग्लैंड। यहाँ पे लिख देता हूँ पिट्यूटरी ग्लैंड जो है, पिट्यूटरी ग्लैंड जो है ये हमारी बॉडी का सबसे स्मॉलेस्ट ग्लैंड होता है। और जो सबसे लार्जेस्ट ग्लैंड है वो हमारा क्वेश्चन था लीवर, ठीक है। और फ्रेंड्स एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि हमारी बॉडी का वह कौन सा पार्ट है जिसकी रीजनरेशन पावर की पावर सबसे ज़्यादा होती है, तो आंसर है जो लीवर है, यहाँ पे लिख देता हूँ। फ्रेंड्स मैंने आपके लिख दिया है जो मैक्सिमम रीजनरेशन पावर होती है वो लीवर की होती है। अगर आपका अगर किसी का लीवर 80% तक भी डैमेज हो जाए ना फ्रेंड्स, ये दोबारा रीजनरेट हो जाता है, मतलब दोबारा ठीक हो जाता है। इसलिए इसका सही आंसर हुआ मैक्सिमम रीजनरेशन पावर जो होती है वो लीवर का होता है। और हमारी बॉडी का सबसे बड़ा ग्लैंड है वो भी लीवर है। और जो सबसे स्मॉलेस्ट ग्लैंड होता है फ्रेंड्स वो पिट्यूटरी ग्लैंड होता है, जो कि हमारे ब्रेन में पाया जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा, name the branch of science which is related to study of teeth. हम साइंस का वह कौन सा ब्रांच होता है जो कि टीथ की स्टडी से रिलेटेड है, यानी कि दांतों की स्टडी से रिलेटेड है। तो सही आंसर है ऑप्शन डी जो है ऑडोंटोलॉजी। जो ऑडोंटोलॉजी है फ्रेंड्स ये साइंस है, मतलब साइंस का ब्रांच है जो कि स्टडी करता है टीथ की, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, name the hardest part of human body. हमारे ह्यूमन बॉडी का जो सबसे हार्डेस्ट पार्ट होता है वो कौन सा है? तो आंसर इसका इनेमल, जो टूथ इनेमल होता है फ्रेंड, जो हमारे दांत होते हैं ना, जो हमारे दांत का जो इनेमल होता है ये हार्डेस्ट पार्ट है ह्यूमन बॉडी का। ये क्वेश्चन भी फ्रेंड्स एग्जाम में कई बार पूछा गया। और फ्रेंड्स आपसे ना एग्जाम में क्वेश्चन और पूछा जाएगा कि जो हमारे दांत होते हैं, मतलब जो हमारे टीथ होते हैं उसके कितने टाइप्स होते हैं, तो आंसर इसका उससे कुल मिला के 4 टाइप्स होते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। जितने भी क्वेश्चन मैं आपके लेकर आया हूँ सारे क्वेश्चन एक अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, यही क्वेश्चन है जो हर एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं, तो काफ़ी ज़्यादा चांसेस हैं अगले एग्जाम में रिपीट होने के। फ्रेंड्स अगर आपको मेरा कॉन्टेंट पसंद आ रहा है, मेरा पढ़ाई हुआ पसंद आ रहा है फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, क्योंकि इस लाइक से ही मुझे मोटिवेशन मिलती है और मैं आपके लिए ऐसी और वीडियोस लेकर आता रहूँगा। मैं आपको बिल्कुल डिफरेंट तरीके से पढ़ाऊंगा, जितने भी क्वेश्चन करवाऊंगा उसके बाद फटाफट से रिवीजन भी करवाने वाला हूँ, और उसके बाद इन सभी क्वेश्चन का मैंने आपके लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट भी रखा है। तो मैं सबसे बेस्ट तरीका होता है कि पहले आप पढ़ो, फिर रिवीजन, रिवीजन करो और उसके बाद आप टेस्ट दे दो, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, how many types of teeth present in human body. Human body में कितने टाइप्स के टीथ पाए जाते हैं? तो सही आंसर है ऑप्शन सी जो है 4 टाइप्स के टीथ पाए जाते हैं। और फ्रेंड्स आपको ना ये जो 4 टाइप के जो टीथ हैं इनका नाम पता होना चाहिए। फ्रेंड्स एक जो होता है वो होता है इंसीजर, दूसरा होता है कैनाइन, तीसरा होता है मोलर्स, फोर्थ होता है प्री मोलर्स। यहाँ पे लिख देता हूँ आपके लिए।
फ्रेंड्स मैंने आपके लिख दिया है, एक टाइप का जो टीथ होता है वो इंसीजर होता है, दूसरा कैनाइन होता है, तीसरा होता है मोलर्स, फोर्थ होता है प्री मोलर्स। मतलब ये फोर टाइप्स के टीथ होते हैं ह्यूमन बॉडी में, ठीक है। और आपको याद रखना है कि जो ह्यूमन बॉडी होता है इसमें चार टाइप्स के टीथ होते हैं और चारों के नाम मैंने आपके लिख दिए हैं। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। अगला क्वेश्चन है हमारा, ये भी काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, colour of eye depends upon the pigment present in. Friends आप सभी को पता है कि कुछ पर्सन की जो आईज होती हैं ब्लैक होती हैं, कईयों की ब्लैक होती है, कहीं की ब्राउन होती है, कहीं की ब्लू होती है। फ्रेंड्स ये जो ये आईज का जो कलर होता है ना, ये पिगमेंट के कारण होता है। तो फ्रेंड्स ये जो पिगमेंट है ये हमारी आईज में कहाँ पे पाया जाता है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन बी जो है आयरिस में, ठीक है। आयरिस में जो पिगमेंट होता है ना, यही डिसाइड करता है कि जो आईज का कलर कैसा होगा, ब्लैक होगा, ब्राउन होगा या ब्लू होगा। तो आपको वर्ड याद रखना है आईज, ठीक है। हमारा क्वेश्चन था colour of eye depends upon the pigment present in, right answer is iris, ठीक है। एक क्वेश्चन एग्जाम में आपसे और पूछा जाएगा कि जब भी कोई इंसान जब अपनी आई डोनेट करता है, ठीक है, यहाँ पे ले लेता हूँ, आई डोनेट करता है तो आई का कौन सा पार्ट डोनेट करता है, तो आपको पता होना चाहिए वो करता है कॉर्निया, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूँ कॉर्निया वाला पार्ट डोनेट होता है जब भी आई डोनेट करता है कोई भी पर्सन, ठीक है। एक क्वेश्चन एग्जाम में आपसे ही पूछा जाता है कि जो ह्यूमन ह्यूमन आईज में जो इमेज बनती है वो कहाँ पर बनती है, तो आंसर है रेटिना पर बनती है। यहाँ पे लिख देता हूँ रेटिना पर बनती है इमेज, ठीक है। और रेटिना पे इमेज कैसी बनती है अभी पूछा जाता है, वो बनता है रियल एंड इन्वर्टेड, ठीक है। रियल और इन्वर्टेड इमेज बनती है रेटिना के ऊपर, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, name the gland which control blood pressure. हमारी बॉडी का वह कौन सा ग्लैंड है जो कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, तो आंसर है ऑप्शन सी जो है एड्रीनल ग्लैंड। जो एड्रीनल ग्लैंड है ये हमारी बॉडी के अंदर ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है। अगला क्वेश्चन है हमारा, how many temporary teeth in human body. Human body के अंदर कितनी टेम्परेरी टीथ होती हैं, सही आंसर है ऑप्शन डी जो है ट्वेंटी टीथ जो है ह्यूमन बॉडी के अंदर, ह्यूमन बॉडी के अंदर ये टेम्परेरी होती हैं, ठीक है। ये आपको ध्यान रखना है, बीस दांत जो होते हैं वो टेम्परेरी होते हैं ह्यूमन बॉडी के अंदर। ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम के लिए में कई बार पूछा गया है। अगला क्वेश्चन हमारा, which gland in human body is both exocrine and endocrine gland. Human body के अंदर वह कौन सा ग्लैंड है जो कि एक्सोक्रीन भी होता है और एंडोक्रीन भी होता है, तो सही आंसर है इसका ऑप्शन ए जो है पेनक्रियास। जो पेनक्रियास है ह्यूमन बॉडी के अंदर ये एंडोक्रीन ग्लैंड भी होता है और एक्सोक्रीन ग्लैंड भी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, yellow colour of urine is due to presence of which pigment. Friend जो यूरिन होता है उसका जो कलर येलो होता है वो किस पिगमेंट के कारण होता है, तो सही आंसर है इसका ऑप्शन बी जो है यूरोक्रोम। जो यूरोक्रोम पिगमेंट है यही डिसाइड करता है जो यूरिन है उसका कलर येलो, ठीक है। और ये क्वेश्चन भी फ्रेंड्स एग्जाम में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, how many muscles are found in human body. Human body के अंदर कितनी मसल्स पाई जाती हैं, तो सही आंसर है ऑप्शन सी जो है six three nine, six thirty nine muscles पाई जाती हैं ह्यूमन बॉडी के अंदर। फ्रेंड्स ये जो आंसर मैंने सिक्स थर्टी नाइन लिखा है फ्रेंड्स ये वेरी करती है, ठीक है। कहीं कहीं पे आपको सिक्स फिफ्टी भी दिया होगा, ठीक है, कहीं कहीं पे आपको सिक्स फोर्टी फाइव भी दिया होगा। तो आपको जो आंसर अपने ऑप्शन में मार्क करना है वो सिक्स थर्टी नाइन से लेके सिक्स फिफ्टी के आसपास जो दिया होगा वही मार्क करना है। और ऑप्शन में ये अगर पेपर में टीचर ये क्वेश्चन डालेगा ना तो जो सिक्स वाला ऑप्शन होगा ना वो एक ही डालेगा, ठीक है। इसलिए आपको याद रखना है जो मसल्स होते हैं ह्यूमन बॉडी में वो सिक्स थर्टी नाइन होते हैं। और मैंने आपको ऊपर ही बताया था कि फ्रेंड्स जो स्मॉलेस्ट मसल्स कौन सा होता है हमारी बॉडी के अंदर और लार्जेस्ट कौन सा होता है वो मैं लिख देता हूँ आपके लिए। फ्रेंड्स जो स्मॉलेस्ट मसल होता है हमारी बॉडी के अंदर वो होता है स्टेपिडियस, जो कि हमारे कानों में पाया जाता है, ठीक है। और जो लार्जेस्ट मसल होता है उसका नाम है फ्रेंड्स ग्लूटियस मैक्सिमस, ठीक है। यहाँ पे लिख देता हूँ आपके लिए। फ्रेंड्स मैंने आपके लिख दिया है जो स्मॉलेस्ट मसल होता है वो स्टेपिडियस होता है, जो कि हमारे कानों में पाया जाता है। जो लार्जेस्ट मसल है ये होता है ग्लूटियस मैक्सिमम। फ्रेंड्स ये दोनों क्वेश्चन आपको याद करने हैं, एग्जाम में कई बार पूछे गए हैं। अगला क्वेश्चन है how many ribs present in human body, हमारी बॉडी के अंदर कितने रिब्स पाए जाते हैं? तो सही आंसर है ऑप्शन बी जो है 24 रिब्स पाए जाते हैं हमारी बॉडी के अंदर। और फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि हमारी बॉडी के अंदर कितने पेयर्स रिब्स पाए जाते हैं, अगर वहाँ पे वर्ड पेयर यूज होगा तो फ्रेंड्स आपको ये ध्यान रखना है कि ट्वेल्व पेयर रिब्स पाए जाते हैं ह्यूमन बॉडी में, ठीक है। या अगर आपका ऑप्शन फ्रेंड्स पेयर्स में दिया हो ना तो हमेशा आपने ट्वेल्व पे टिक मारना है, ठीक है। वैसे तो ट्वेंटी फोर पाए जाते हैं, जब ट्वेंटी फोर का आप पेयर करोगे तो कितना आएगा, ट्वेल्व पेयर ही आएगा ना, तो ये भी आपको याद रख-, रखना है। एग्जाम में कभी कभी आपको ट्वेल्व पेयर भी दिख देंगे, यहाँ पे यहाँ पे ट्वेंटी फोर पेयर दे देंगे। अगर पेयर लिखा होगा तो सही आंसर आपका ट्वेल्व पेयर होगा, ठीक है। वैसे क्वेश्चन क्या था, हम how many ribs present in human body, सही आंसर क्या हुआ ट्वेंटी फोर, क्योंकि यहाँ पे पेयर की बात नहीं हो रही है। फ्रेंड्स जितने भी क्वेश्चन आपके लेकर आया हूँ ना फ्रेंड्स, ये सभी क्वेश्चन अच्छे लेवल के एग्जाम में पूछे जाते हैं, मतलब सभी क्वेश्चन जो है ना एक अच्छे लेवल के क्वेश्चन है, तो एक एक क्वेश्चन आप एग्जाम में बहुत हेल्प करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है our bones and teeth are generally made up of which substance. Friend जो हमारे टीथ होते हैं, जो हमारे बोन्स होते हैं वो किस चीज़ के बने होते हैं? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन सी जो है ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट। जो ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट है इसका हमारे जो बोन्स होते हैं और जो टीथ होते हैं वो बने होते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे ना वर्ड यूज हुआ है ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट, ठीक है। आपको इसका केमिकल फार्मूला भी पता होना चाहिए। और फ्रेंड्स इसका जो मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है वो होता है C A three P O four twice, ठीक है। यहाँ पे लेता हूँ C A C A three P O four twice जो है वो ये इसके ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट का मॉलिक्यूलर फार्मूला होता है। और जो हमारे बोन्स और जो हमारे टीथ होते हैं वो ट्राई कैल्शियम फॉस्फेट के बने होते हैं। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, what is the name of male sex hormone. Friend जो मेल सेक्स हार्मोन होता है उसका नाम क्या होता है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन सी जो है टेस्टोस्टेरोन। जो टेस्टोस्टेरोन है ये मेल सेक्स हार्मोन का नाम होता है। और फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि जो फीमेल सेक्स हार्मोन होता है, यहाँ पे लिख देता हूँ फीमेल सेक्स हार्मोन होता है उनका नाम क्या होता है, तो फ्रेंड्स वो भी आपको पता होना चाहिए। जो प्रोजेस्ट्रॉन होता है और जो एस्ट्रोजन है फ्रेंड्स ये फीमेल सेक्स हार्मोन के नाम है। ये आपको याद रखना है कि जो मेल सेक्स हार्मोन है उनका नाम होता है टेस्टोस्टेरोन और जो फीमेल सेक्स हार्मोन है उनका नाम होता है प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन। ये सभी क्वेश्चन एग्जाम में पूछे गए हैं और इंपॉर्टेंट हैं।
अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, name the disease which is cause by deficiency of iodine. Iodine की कमी से होने वाला जो बीमारी है वो कौन सा होता है? तो आंसर है इसका ऑप्शन बी जो है गॉइटर। गॉइटर बीमारी जो है ये डेफिशिएंसी ऑफ आयोडीन के कारण होता है, मतलब आयोडीन की कमी के कारण होता है। अगर जो न, जो नमक होना चाहिए फ्रेंड्स हमेशा आयोडाइज नमक होना चाहिए, ठीक है। जैसे कि आप टाटा नमक की एड देखते हो, वहाँ पे लिखा आता है आयोडाइज नमक, ठीक है। तो हमेशा जो नमक होना चाहिए उसमें आयोडीन प्रेजेंट होना चाहिए। अगर आयोडीन प्रेजेंट नहीं होता है तो उससे गॉइटर की बीमारी होने का खतरा होता है। फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि वैसे ये जो बीमारी है वैसे शहरों में नहीं होती पर गाँव में होती है कि कई लोगों का जो गला होता है ना वो सूजा हुआ होता है, वो गॉइटर की बीमारी ही होती है, ठीक है। तो ये आपको ये पता होना चाहिए कि डेफिशिएंसी ऑफ आयोडीन की कमी के कारण होने वाला जो बीमारी है वो गॉइटर है। अगला क्वेश्चन है, name the pigment which gives colour to skin. Friends वह कौन सा पिगमेंट है जो स्किन को कलर देता है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन सी जो है मेलानिन। जो मेलानिन पिगमेंट है ये स्किन को कलर देता है। फ्रेंड्स आप भी देखते हो किसी का कलर, किसी का स्किन जो होता है वो ब्राउन होता है, ठीक है, किसी का वाइट होता है, किसी का क्रीम कलर का होता है या फिर किसी का ब्लैक होता है। फ्रेंड्स ये जो डिफरेंट कलर्स होते हैं ना स्क्रीन का, ये मेलानिन पिगमेंट के कारण होता है, ठीक है। आपको वर्ड याद रखना है मेलानिन। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन हमारा, in human body sigmoid colon is a part of. जो ह्यूमन बॉडी होता है उसमें जो सिग्मॉइड कोलोन होता है वो किस पार्ट, किसका पार्ट है? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन सी जो है लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है, ठीक है, लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है सिग्मॉइड कोलोन। फ्रेंड्स आपसे ना एग्जाम में ही पूछा जाएगा कि जो हमारी बॉडी के अंदर जो लार्ज इंटेस्टाइन होता है, एक स्मॉल इंटेस्टाइन होता है, ठीक है, इन दोनों में से लंबा कौन सा होता है? तो आपको याद रखना है कि जो स्मॉल इंटेस्टाइन होता है फ्रेंड्स इसकी लेंथ जो होती है, इसकी जो लंबाई होती है फ्रेंड्स वो बड़ी होती है, मतलब ज़्यादा होती है as compare to large intestine, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। और जो सिग्मॉइड कोलोन है ये लार्ज इंटेस्टाइन का पार्ट है। आखिरी क्वेश्चन करते हैं इस वीडियो का, इसके बाद मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूँ, वो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। हमारा क्वेश्चन है how many bones are present in new born baby. Friend जो बच्चा पैदा होता है उसमें कितनी बोन्स पाई जाती हैं? तो सही आंसर है इसका ऑप्शन डी, 300 बोन्स जो होते हैं ये न्यू बॉर्न बेबी में पाए जाते हैं। फ्रेंड्स जो, जो ये जो बोन्स होते हैं ना ये वेरी करते हैं 280 से लेके 300 तक। तो आपको ये याद रखना है कि ज़्यादातर जो आपको एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आपको 300 ही दिया जाएगा, ठीक है। अगर आपको 300 ऑप्शन में ना दिखे तो फ्रेंड्स 280 पे आपने टिक मारना है, ठीक है। मतलब दोनों में से कोई भी दे सकते हैं, ज़्यादातर आपको 300 दिया जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आई है फ्रेंड्स वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। और मैंने आपको बताया था कि जब मैं आपको 20 क्वेश्चंस करवा दूंगा उसके बाद फटाफट से सभी क्वेश्चन रिवीजन करवाने वाला हूं। और इसके बाद मैंने आपके लिए ऑनलाइन मॉक टेस्ट रखा है फ्रेंड्स, वो टेस्ट आप जरूर अटैम्प्ट करना फ्रेंड्स, क्योंकि टेस्ट आपको बता देगा कि कितने क्वेश्चन आपको याद हुए हैं इस वीडियो में, ठीक है। तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट आपके लिए टेस्ट रहेगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं रिवीजन फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in human body where is pituitary gland is located? Right answer is brain.
How many bones present in human ear? Right answer is 6. What is the normal blood pressure of human? Right answer is 120 by 80 mm of Hg. Name the largest gland in human body. Right answer is liver. Name the branch of science which is related to study of teeth. Right answer is odontology. Which is the hardest part of human body? Right answer is enamel. How many types of teeth present in human body? Right answer is 4. Color of eye depends upon the pigment present in. Right answer is iris. Name the gland which control blood pressure. Right answer is adrenal gland. How many temporary teeth in human body? Right answer is 20. Which gland is both exocrine and endocrine gland? Right answer is pancreas. Yellow color of urine is due to presence of which pigment? Right answer is urochrome. How many muscles are found in human body? Right answer is 639. How many ribs present in human body? Right answer is 24. Our bones and teeth are generally made up of which substance? Right answer is tricalcium phosphate. What is the name of male sex hormone? Right answer is testosterone. Name the disease which is caused by deficiency of iodine. Right answer is goiter. Name the pigment which gives color to skin. Right answer is melanin. In human body, sigmoid colon is a part of. Right answer is large intestine. And our last question of this video, how many bones are present in newborn baby? Right answer is 300. Friends, मैंने आपको ये 20 क्वेश्चंस करवाए, उसके बाद 20 क्वेश्चन रिवाइज भी करवा दिया और मैंने आपको बताया था कि जब 20 क्वेश्चंस करवा दूंगा, रिवीजन करवा दूंगा, उसके बाद सभी क्वेश्चन का मैंने आपके लिए मॉक टेस्ट रखा है। फ्रेंड्स, इन सभी क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट करके नहीं देना और ना ही कहीं पे लिखना है। जैसे जैसे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, बस आपने अपने माइंड में क्लिक करना है कि इसका सही आंसर क्या होगा। और वीडियो के एंड में आपने ये ज़रूर बताना है कि 20 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस आपको याद हुए हैं। और सबसे बेस्ट तरीका होता है कि फ्रेंड्स पहले आप पढ़ लो, उसके बाद रिवीजन कर लो और उसके बाद टेस्ट दे दो। इससे फ्रेंड्स आपकी जो चीज़ें हैं हमेशा के लिए याद हो जाती हैं। ठीक है, स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, in human body where is pituitary gland located? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, सही जवाब आपने अपने माइंड में क्लिक करना है। How many bones present in human ear? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। What is the normal blood pressure of human? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन पे, सही जवाब आपने अपने माइंड पे क्लिक करना है। Name the largest gland in human body. चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। Name the branch of science which is related to study of teeth. चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर, सही जवाब आपने अपने माइंड में क्लिक करना है। Name the hardest part of human body. चार ऑप्शन हैं आपके पास। How many types of teeth present in human body? चार ऑप्शन हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। Colour of eye depends upon the pigment present in. चार ऑप्शन हैं आपके पास।
Name the gland which controlled blood pressure. चार ऑप्शन हैं आपके पास स्क्रीन पे। सही जवाब आपने अपने माइंड में क्लिक करना है क्या होगा, और वीडियो के एंड में जरूर बताना है कि 20 में से कितने क्वेश्चंस आपको याद हुए हैं। How many temporary teeth in human body? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। Which gland in human body is both exocrine and endocrine gland? चार ऑप्शंस हैं आपके पास स्क्रीन पे। Next question, yellow colour of urine is due to presence of which pigment? चार ऑप्शंस हैं आपके पास स्क्रीन पे। How many muscles are found in human body? चार ऑप्शंस हैं आपकी स्क्रीन के ऊपर। How many ribs present in human body? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। Our teeth, our bones and teeth are generally made up of which substance? चार ऑप्शंस हैं आपके पास। सही जवाब आपने अपने माइंड में क्लिक करना है कि क्या होगा। What is the name of male sex hormone? चार ऑप्शंस हैं। Name the disease which is caused by deficiency of iodine. Name the pigment which gives colour to skin. In human body sigmoid colon is a part of. Last question test का, how many bones are present in newborn baby? चार ऑप्शन है आपकी स्क्रीन के ऊपर। सही जवाब आपने अपने माइंड में चेक करना है और जरूर बताना है कि 20 में से कितने क्वेश्चंस आपके सही हुए हैं। 20 सही हुए हैं, 18 सही हुए हैं और 19 सही हुए हैं। जितने भी सही हुए हैं आपने कमेंट करके जरूर बताना है और ये भी जरूर बताना है कि वीडियो कैसी लगी आपको। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। फ्रेंड्स कम से कम 10 फ्रेंड्स के साथ शेयर जरूर करिएगा अगर आपको वीडियो पसंद आई तो। फ्रेंड्स मेरा मैथ्स का चैनल भी है, एक रीजनिंग का चैनल भी है, उस चैनल का नाम है gk tricks math tricks. इस gk tricks मैथ ट्रिक्स को भी आप सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स, ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। और फ्रेंड्स आप मुझसे टेलीग्राम पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे भी जुड़ सकते हो, वो है Ravi study I Q G के नाम से। फ्रेंड्स आप वीडियो की प्लेलिस्ट भी जरूर चेक कर लेना, वहाँ पे मैंने बहुत सारी वीडियोस आपके लिए अपलोड करी हैं। डेली करंट अफेयर्स की वीडियो भी आती है हमारे चैनल पे, उसकी पीडीएफ फ्री ऑफ कॉस्ट आपको मिल जाएगी। मेरा टेलीग्राम चैनल जो है Ravi study I Q G के नाम से। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.